सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? सो इस आज जो है रिव्यू करने वाले हैं अपनी R five version four का, जो कि पीछे खड़ी है मैट ब्लैक में। आपके काफ़ी सारे डाउट्स भी थे कि भाई इस कलर में या फिर जो है रेड कलर में Quick Shifter लगेगा या नहीं लगेगा, traction control कैसे काम करता है, ऑफ हो सकता है नहीं हो सकता है, या फिर जो है गाइस आपका हाँ, ये एक और डाउट था कि स्ट्रीट मोड में और जो ट्रैक मोड है उसमें पावर का कोई डिफरेंस है या नहीं। तो काफ़ी सारे डाउट्स है, सभी को क्लियर करूंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये स्टार्ट कर लेते हैं फ्रंट से। फ्रंट से जो है सारे फीचर्स आपको बताता हुआ चलूँगा और जो है एंड तक सारे फीचर्स आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले जो है इस फ्रंट में चेक करो, यहाँ पे जो है आपको ट्रांसपेरेंट जो है विंडशील्ड देखने को मिल जाएगी। मीन्स जो है वाइजर पूरा ये ट्रांसपेरेंट आपको देखने को मिलता है। बाकी जो है पूरा ये प्लास्टिक का है। तो यहाँ पे जो है ये मैट ब्लैक कलर है और धूल काफ़ी जल्दी पकड़ता है। एंड उसके अलावा बीच में जो है आपको ये प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाएगा, जो कि ये देखो मीन्स ये कैसे हिल रहा है, I don't know ये क्या चीज़ है, बट ये नीचे से सेट हो जाना चाहिए। ये देखो बोल्ट्स वगैरह दिए गए हैं, तो ये जो है सेट करा लेंगे हम। बाकी जो साइड में चेक करो डी आर एल्स आपको मिल जाती है, बिल्कुल आर सेवन वाला पूरा फ्रंट लुक देखने को मिलेगा। इधर भी जो है डी आर एल आपको देखने को मिलती है, जो कि ऑन रहेगी। एंड हेडलैम्प भी जो है आपका ऑन रहेगा जब आप बाइक को चलाओगे तो। हाई बीम लो बीम सिर्फ आप जो है सेट कर पाओगे, बाकी ये जो है परमानेंट ऑन रहता है। उसके अलावा जो है यहाँ पे R five version four के आपको स्टिकरिंग देखने को मिल जाएगी। नीचे की साइड में आऊँ तो यहाँ पे गोल्डन कलर के जो है आपको यू एस डी सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। पीछे की साइड में जो है रेडिएटर आपको दिख रहा है। यहाँ पे प्लास्टिक में जो है आपको मडगार्ड देखने को मिल जाएगा। ए बी एस की जो है स्टिकरिंग यहाँ पे देखने को मिल जाती है। हंड्रेड सेक्शन का एम आर एफ कंपनी का टायर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो है डिस्क ब्रेक आपको मिल जाएगा, सिंगल चैनल एबीएस फ्रंट में, सिंगल चैनल एबीएस रियर में। टोटल जो है ड्यूअल चैनल एबीएस हो गया है। यहाँ पे जो आपको ये दो नट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छी शाइन देते हैं। और बाकी जो है यहाँ पे आपको ब्रेक कैलिपर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। जो कंपनी है वही अपनी बाइब्रे कंपनी जो आपको देखने को मिलेंगे ब्रेक कैलिपर्स वगैरह। अभी साइड में आ जाता हूँ, साइड में देखते हैं कि क्या मिलता है। सबसे पहले तो यहाँ पे नोट डाउन करो, ये जो है आपको हेलोजन में इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं। इसके ऊपर जो स्टिकरिंग थी वो जो है यहाँ पे थोड़ी सी अजीब सी जो है वो छोड़ गई है अपनी जो होती है मतलब गम टाइप, तो वो जो है अभी हटाना पड़ेगा पेट्रोल से। तो यहाँ पे चेक करो, सिल्वर कलर पूरा डिज़ाइन बनाया गया है। यहाँ पे आर फाइव जो है पूरी स्टिकर आपको देखने को मिलेगी। वी वी ए जो है वेरिएबल वेल्व जो है एक्चुएशन, वो जो है पूरा स्टिकर आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो है पूरा आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है कुछ ऐसा। तो ये डिज़ाइन I think ज़्यादा बेटर नहीं है, बट ठीक है, देखने में सही लग रहा है, ज़्यादा अच्छा नहीं बोलूँगा मैं इसको। तो बाकी जो है कुछ ऐसी लग रही है साइड से। एंड नीचे की साइड में आऊँ तो ये कुछ यहाँ पे जो है डिज़ाइन दिया है, नीचे यामाहा का स्टिकर, और यहाँ पे आगे की तरफ जो है कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। अंदर की साइड में जो है सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि अंदर की साइड में इतनी ज़्यादा मिट्टी चली जाती है और वो जो है निकलेगी नहीं। अब वो पता नहीं मेरे को निकलेगी नहीं निकलेगी, लेकिन जो प्रेशर वाले पंप्स वगैरह होते हैं उनसे तो आई थिंक कर सकते हैं साफ़, लेकिन फिर भी यार इतने अच्छे से क्लियर नहीं होता, तो वो जो है कंपनी वाले ही करेंगे और इसकी वजह से यार कुछ ख़राबी भी हो सकती है जहाँ तक मेरे को लगता है। यहाँ पे जो है इस आपको R one five version four की पूरी स्टिकरिंग देखने को मिलेगी, वाइट एंड जो है ग्रीन कलर में, जो कि ऑल्सो काफ़ी अच्छी लग रही है। इंजन के बारे में बात करूँ तो इंजन जो है 155 सीसी का मिलता है, 18.4 bhp की पावर एंड 14.2 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क मिल जाता है। ये जो डिज़ाइन है नया बनाया गया है, पहले जो है यहाँ पे आपको जाली देखने को मिलती थी और अलग डिज़ाइन था, थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस था, लेकिन अभी जो आपको सिंपल ऐसा देखने को मिलता है। ये कुछ डिज़ाइन इसका साइड से, जो टैंक है वो अपना 11 लीटर का आपको देखने को मिलता है, तो लगभग हज़ार ग्यारह सौ रुपये में जो फुल हो जाएगा। यहाँ पे जो है यामाहा का थ्री डी पूरा लोगो देखने को मिलेगा आपको। पीछे की साइड में आऊँ तो आपको एल्यूमिनियम में जो फुटरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से। एग्जॉस्ट जो है सेम है, बट मफलर चेंज कर दिया जो कि थोड़ा सा डिफरेंट लुक देता है। पीछे जो है 140 सेक्शन का रेडियल टायर आपको देखने को मिलेगा एम आर एफ कंपनी का टायर अगर यहाँ देखने को मिल जाएगा। पीछे भी डिस्क ब्रेक एंड जो है अगेन ए बी एस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो है आर फाइव वर्जन फोर की स्टिकरिंग देखने को मिल जाएगी एंड ट्यूबलेस टायर है दोनों ही। तो अभी पीछे की साइड में चल लूँ तो यहाँ पे आपको ये डिज़ाइन देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी एलईडी टेल लाइट आपको देखने को मिल जाएगी, काफ़ी अच्छी लग रही है जो कि। पीछे की साइड में हेलोजन इंडिकेटर्स, यहाँ पे जो है नंबर प्लेट लगा सकते हो, यहाँ पे रिफ्लेक्टर है, यहाँ पे जो है लाइट आपको मिल जाती है नंबर प्लेट के लिए। यहाँ पे जो है साड़ी गार्ड आपको देखने को मिल जाएगा। चेन जो है काफ़ी सही क्वालिटी की है, एल्यूमिनियम पूरा स्विंगाम आपको देखने को मिलता है, बट यहाँ पे ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगा। आर वन फाइव एम में जो है सिल्वर कलर में देखने को मिलता है। अगेन जो है सिल्वर कलर में आपको जो है एल्यूमिनियम के फुट पैड्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। एंड इसकी जो है आप सीट को भी ओपन कर सकते हो, यहाँ से सीट खुल जाएगी। नीचे जो है आप सेटिंग वगैरह कर सकते हो अपने ब्लूटूथ की, जो पूरा स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी दे रखी है इसका। साइड से जो कुछ ऐसी लग रही है इस साइड से। तो ओवरऑल जो है एक बार आप लुक चेक कर लीजिए, कुछ ऐसी जो है बाइक लग रही है अभी। नीचे दिखाऊं तो यहाँ पे जो आपको गियर बॉक्स मिल जाता है सिक्स स्पीड का। हाँ, अभी जो डाउट था आपका Quick Shifter लगेगा इसमें नहीं लगेगा। आपको बता दूंगा इस रेसिंग ब्लू में क्या है कि आपको कोई कॉस्ट नहीं देनी, वो जो उसके साथ ही आता है। जब बाइक आएगी तो जैसे एसेसरीज आती है साइड में लग के वो बॉक्स मिरर्स वगैरह के, वैसे ही जो है रेसिंग ब्लू के साथ में आपको देखने को मिलेगा Quick Shifter. लेकिन यहाँ पे क्या है, आपको अलग से पैसे दे के फिर लगवाना पड़ेगा, लग जाएगा कोई बड़ी बात नहीं है, इसमें भी जो लग सकता है, किसी भी वेरिएंट में लगवा लो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो है I don't know क्या यहाँ पे डाल रखे इन्होंने, तो देखना पड़ेगा ये भी। सो ये जो है इस आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि Quick Shifter जो आप किसी में भी लगवा सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अगेन यहाँ पे डिज़ाइन दिया गया है और ये पूरी अपनी फेयरिंग होगी। तो चलिए अभी टैंक पे दिखाता हूँ आपको। ये जो इसकी कैप है इसे खोल सकते हो आप आराम से। की दिखा देता हूँ भाई, ये जो है नॉर्मल की है, वेव की इन्होंने नहीं दी, वेव की देते तो ज़्यादा बेटर होता। तो चलिए लगा लेते हैं की को।
क्लिप ऑन हैंडल बार आपको देखने को मिल जाएंगे डिफरेंट डिज़ाइन के अभी। एंड जो पूरा स्टीयरिंग अपना मतलब जो सेम ही है, बट थोड़ी सी राइडिंग पोजीशन चेंज हुई है, थोड़े से ज़्यादा वाइड हो चुके हैं। ये अपना पूरा कंसोल है, दोबारा से ऑन करके दिखा देता हूँ। कुछ ऐसा लगता है जब ये ऑन होता है तो यहाँ पे जो सारे एसएमएस कॉल वगैरह के अलर्ट आपको देखने को मिलेंगे। एबीएस लाइट, यहाँ पे यामाहा का जो है लोगो, इसके अंदर भी जो लाइट जलती है, ये देखो, तो पूरा जो है लाइट से कनेक्ट है। और बाकी जो है ऐसा कुछ अपना कंसोल। सो इस यहाँ पे जो स्टार्ट कर लेते हैं ऊपर से ही, तो यहाँ पे आपको गियर इंडिकेटर देखने को मिलेगा, यहाँ पे स्ट्रीट मोड आपको देखने को मिल रहा है, ट्रैक मोड भी आप लगा सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। ऊपर जो है टाइमिंग शो करेगा, क्लॉक, यहाँ पे आरपीएम मीटर है, यहाँ पे स्पीड शो करता है, यहाँ पे ट्रिप ए बी वगैरह शो करेगा, जिसका कि बटन यहाँ पे दिया गया है जिससे कि आप सेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे नीचे जो आपको पूरी डिटेल्स मिलेगी, लाइक यहाँ पे एक बटन दिया गया है जिसको प्रेस यदि मैं करता हूँ तो यहाँ पे बैटरी की जो है ये कूलेंट का टेम्परेचर दिखा रहा है। ये ट्रैक मोड यहाँ पे आ गया। उसके अलावा जो है यहाँ पे आपको एवरेज जो है शो करता है रियल टाइम, यहाँ पे एवरेज आपको शो कर रहा है 2.4 लीटर पर 100 किलोमीटर। तो 100 किलोमीटर के लिए जो है 2.4 लीटर पेट्रोल बता रहा है कि 2.4 लीटर पेट्रोल लगेगा, जिस हिसाब से मैं चला रहा हूँ। एवरेज जो है यहाँ पे 48 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मैंने रखी है। यहाँ पे जो traction control ऑन है तो इसको मैं ऑफ करना चाहूँ तो यहाँ पे जो है क्लिक करके रख सकता हूँ, उसके बारे में डिटेल में बताऊँगा। तो यहाँ पे जो है इस आपको साइड में फ्यूल मीटर मिल जाएगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिलती है। अभी जो डिटेल में बटन्स के बारे में बात कर लेते हैं। सो जिस बटन के बारे में बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे ये बटन दिया गया है, जो लेफ्ट में है वो ट्रिप के लिए है, ट्रिप के लिए आप सेट कर सकते हो। ये ट्रिप आपको जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ऊपर ट्रिप आप जो है सेट कर पाओगे। ट्रिप टू है, यदि इसको मेरे को जीरो करना है तो इसी बटन को मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा एंड ये देखो यहाँ पे जो है जीरो हो चुका है। तो ये सीन है। बाकी अब नीचे जैसे traction control ऑन है तो इसको ऑफ करना है तो क्या करना है, ये जो इन्फो का बटन है इसको दबा के रखो, दबा के रखोगे ऑफ हो जाएगा, ऑफ हो गया। अभी जो है ट्रैक मोड लगा लेता हूँ मैं दोबारा से, ट्रैक मोड पे जाता हूँ, ये ट्रैक मोड आ गया। अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है, अगेन जो है इसको प्रेस करके रखना है। जैसे इसको प्रेस करके रखोगे तो ये आ गया। अभी स्पीड के बारे में क्या है, मतलब जो है ये देखो ऊपर traction control अभी ऑन हो चुका है, ऑफ हो चुका है, तो ऑफ होते ही जो है लाइट आ जाएगी एंड ऑन जैसे ही होगा तो वो लाइट चली जाएगी। तो ये जो है एक तरह से वार्निंग लाइट है। अभी आपको बता दूं स्ट्रीट मोड और जो है ट्रैक मोड, ऊपर देखो ट्रैक मोड लग चुका है, तो इसमें फ़र्क क्या है, फ़र्क इतना है, पावर जो है सेम है, टॉप स्पीड जो है सेम मिलेगी, परफॉर्मेंस सेम मिलेगी। फ़र्क इतना मिलेगा कि यहाँ पे आप लैप जो है रिकॉर्ड कर सकते हो, टाइमर आपको देखने को मिल जाता है, बस इतना फ़र्क है, उसके अलावा कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। एंड यदि जो है अभी मेरे को ट्रैक मोड हटाना है तो अगेन जो है मैं लॉन्ग प्रेस इसको करूँगा। जैसे मैं इसको लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो ये देखो हट चुका है। अभी जो traction control यहाँ पे ऑफ कर दिया था मैंने, तो इसको जो दोबारा से मैं ऑन कर लेता हूँ, तो उस काफ़ी सही चीज़ है, ये ऑन होनी चाहिए। तो जैसे ऑन किया यहाँ से लाइट चली गई। तो ये है अपना पूरा कंसोल, ये थी इसकी सारी डिटेल्स। अभी जो है इस Exhaust Sound आपको सुना देता हूँ, स्टार्ट कर लेते हैं।
हैजार्ड का बटन भी जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। हाँ, बटन्स के बारे में बताता हूँ तो यहाँ पे high beam low beam button मिल जाएगा। यहाँ पे आपको इंडिकेटर का मिल जाता है, यहाँ पे हॉर्न मिल जाता है, डबल हॉर्न है। अभी मैं इसको यदि क्लिक करता हूँ तो मैं जो मैं बोल रहा हूँ ना वो आवाज़ भी जो है एक दफ़ा के लिए मतलब जो है गायब हो जाएगी, देखना भी आप। तो ये देखो अभी मेरी आवाज़ नहीं आ रही होगी आपको, बिकॉज इतना हैवी साउंड है इसका कि मेरी जो साउंड है वो भी इसने मतलब जो है कर दी बिल्कुल ख़त्म। यहाँ पे जो इग्निशन बटन आपको मिल जाएगा, स्टॉप रन एंड जो है स्टार्ट। एंड यहाँ पे आपको हैजार्ड का बटन मिल जाता है। अभी ऑन है तो इसको जो मैं ऑन कर लेता हूँ, मतलब जो ऑफ करके ऑन किया मैंने तो इसको ऑफ कर देते हैं। नीचे जो आपको बटन मिल जाएगा। अभी जो है साउंड सुन लेते हैं कि बाइक की साउंड कैसी है। साउंड के लिए आप बेसब्री से वेट कर रहे होंगे, तो चलिए साउंड भी सुन लेते हैं। अभी स्टार्ट करने के लिए कोई क्लच नहीं दबाना है, कोई जो है ब्रेक नहीं, डायरेक्ट स्टार्ट करो। सो गाइस देखो साउंड वैसी ही है, बिल्कुल सेम है जैसी पहले थी। अभी आपको फ्रंट दिखा देता हूँ, फ्रंट का जो प्रोजेक्टर है वो दिखा देता हूँ। तो फ्रंट से जो होगा इस कुछ ऐसी लग रही है अपनी Yamaha R15 version 4। काफ़ी सेक्सी हाई बीम में है अभी ये, तो काफ़ी अच्छी लग रही है। ये था इस आज की वीडियो में एक छोटा सा डिटेल्ड रिव्यू जिसमें कुछ डाउट्स आपके थे वो मैंने क्लियर कर दिए हैं। अभी भी कोई डाउट्स है मेरे को मैसेज करो, आपका भाई रिप्लाई जरूर करेगा। बाकी इसी कुछ आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you.